नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel technical circle में। और दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कुछ ऐसे खतरनाक वायरस के बारे में जो आजकल ज़्यादा सुनने को है। असल में वायरस क्या चीज़ है उस चीज़ को मैं आपको बता देता हूँ। वायरस एक ऐसी codeing होती है जो हमारे कंप्यूटर के डेटा को Encrypt कर देती है और उससे काफ़ी नुकसान हो सकता है। अक्सर आपने सुना होगा कि पेन ड्राइव में वायरस आ गया या फिर कंप्यूटर में वायरस आ गया, परंतु क्या आपने कभी सोचा है कि इन वायरस का क्या नाम है और वायरस क्या करते हैं और वायरस से इन लोग वायरस से इतना क्यों डरते हैं? तो चलिए मैं आपको वास्तव में बताता हूँ कि वायरस एक ऐसे उपकरण से हमारे छुप के बैठ जाते हैं कि ऐसी codeing होती है जिसमें इलेक्ट्रॉनिक गैजेट में जैसे मोबाइल, laptop या कंप्यूटर में छुप के बैठ जाते हैं और हमारे डिवाइस पर ऐसा नियंत्रण कर बैठ नियंत्रण कर लेते हैं कि उसका डेटा चोरी करते हैं और उस पर अपना कब्जा कर लेते हैं और उसका गलत उपयोग करते हैं। कई बार तो वायरस ऐसे होते हैं कि उन्होंने पूरे विश्व में तकनीक को हिलाकर रख देते हैं। ऐसे में एक वायरस रैनवेयर हाल ही में ऐसा है आया है वर्ल्ड में जिसने पूरे डेढ़ सौ से ज़्यादा देशों को नुकसान पहुंचाया है। इतना ही नहीं, हैकर्स ने कंप्यूटर हैक करके करोड़ों रुपए की फिरौती भी मांगी थी। वायरस अटैक का यह हमला पहला ही नहीं, इससे पहले भी कई बार वर्ल्ड वर्ल्ड रिकॉर्ड में कई बार कुछ रैंसमवेयर और मालवेयर्स का लोगों का बेहद जिक्र हुआ है और इन्होंने लोगों को काफ़ी तंग किया है। आगे हमने ऐसे दस खतरनाक वायरस का जिक्र किया है, उससे जानने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि वायरस और रैंसमवेयर में क्या अंतर है। आप रोज़ वायरस के बारे में सुनते होंगे यह कि वह अब वायरस के साथ रैंसमवेयर का भी जिक्र सुना होगा। ऐसे में आपके मन में सवाल आना लाजमी है कि आखिर वायरस और रैम्स में रैम्स रैंसमवेयर में क्या अंतर है। तो मैं आपको बता दूं कि दोनों वायरस ही हैं, किसी डिवाइस में आने का तरीका भी बिल्कुल वही है, परंतु वायरस आपके फ़ोन या laptop वगैरह में चोरी छुपे चोरी छुपे आता है और उसके डेटा को, प्राइवेसी को आपकी लीक करता है और उससे गलत काम करते हैं। वहीं रैंसमवेयर आपके डिवाइसेस में आकर आपके डिवाइसेस की सारी फाइलों पर अपना हक जमा लेता है और उसे Encrypt कर देता है। फिर उसके बाद हैकर्स उसमें फिरौती की मांग करते हैं, अगर फिरौती नहीं दी तो उसमें आपका डेटा डिलीट कर देते हैं। अब आती है वायरसों के बारे में जानकारी। सबसे पहला जो वायरस आता है वो आता है वानाक्राई। फिलहाल ही में यह सबसे खतरनाक सबसे खतरनाक रैंसमवेयर आ रहा रैंसमवेयर है, जिसने हाल ही में ही साइबर जिसमें हाल ही में ही साइबर क्राइम के पूरे वर्ल्ड को हिला के रख दिया है।
पूरे वर्ल्ड में उसने डेढ़ सौ से ज़्यादा देशों को प्रभावित किया है, जिसमें भारत भी शामिल है। hacker ने सिस्टम पर अपना नियंत्रण बनाकर अपने फिरौती की मांग करी थी। दूसरा आता है उसमें पेटिया। इस वायरस ने अप्रैल 2016 में तबाही मचाई थी। इस यह वायरस बेहद ही तेज़ी से कंप्यूटर में अपना प्रभाव डालता है और पूरी तरह से, से बूट सिस्टम को तबाह कर देता है। प्रभावित सिस्टम में मास्टर बूट रिकॉर्ड्स को करप्ट करके उसे राइट कर देता है और उसे ओवर राइट कर देता है और फाइलों को Encrypt कर देता है। जैसे ही आप अपने पीसी पर उपलब्ध किसी फ़ाइल को ओपन करते हैं वैसे उसमें ओपन नहीं होता है। तीसरा जो आता है आता है क्रिप्टोलॉक क्रिप्टोलॉकर 2.0। 5 सितंबर 2013 को इस वायरस ने लोगों को बेहद तंग किया था। इससे विशेष तौर पर विंडोज़ कंप्यूटर को निशाना बनाया था। इसने ईमेल अटैचमेंट के साथ साथ लोगों को मेल भेजना शुरू किया था, जिससे खोलते ही कंप्यूटर का नियंत्रण हो जाता था और वो सारा पूरा सिस्टम बंद हो जाता था। वह हैकर्स के थ्रू ही खुल सकता था। चौथा जो आता है वो आता है क्रिप्टोवॉल। यह वर्ष 2017 में काफ़ी लोगों को डराने वाला वायरस था। यह वायरस ईमेल एंड वेबसाइट के ज़रिए और ऐड के ज़रिए Computers में आता था और वायरस से अटैक करता था, जिससे आपके वायरस से आपके कंप्यूटर पूरा लॉक हो जाता था। पांचवा जो आता है वो आता है लॉकी। फरवरी 2016 में इस रैमसमवेयर ने लोगों को हिलाकर रख दिया था। ईमेल के साथ साथ भेजे गए वायरस में पेमेंट इनवॉइस भी अटैच होती थी। मेल के साथ माइक्रोन मेल के साथ माइक्रोन भेजे जाते थे। यदि यूज़र इन्हें इनेबल कर देता है तो उससे आपके यदि यूज़र उसे इनेबल कर देता है तो उसे अपने वायरस एक्टिवेट हो जाते हैं और उसके पूरे फाइलों को Encrypt कर देता है। इससे आप कोई भी फ़ाइल नहीं खोल पाते हैं। छठा जो आता है वो आता है जिक्सा। 2016 में इस वायरस ने लोगों को काफ़ी परेशान किया था। इस यह फाइलों को Encrypt नहीं करता बल्कि उसे सीधा डिलीट कर देता है। पहले कंप्यूटर में घुसकर आपके बैठ जाता है और उसके बाद पैसे का भुगतान के लिए कहता है। यह ही ऐसा ही नहीं बल्कि यह हर घंटे डिवाइस में फ़ाइल की डिलीट करता रहता है और हाल ही में कुछ लेकिन हाल ही में ही इसका कुछ दिनों में ही इसका वायरस का हल ढूंढ लिया गया था। सातवां जो आता है वो crypt X X three point zero. Crypt परिवार के तीसरे संस्करण का यह वायरस बेहद ही खतरनाक था। वर्ष 2016 में दिसंबर में कई देशों में अपने पैठ बना ली थी और क्रिसमस के डिस्काउंट देने और उसके दूसरे ऑफर्स के नाम पर यह कंप्यूटर अपने एक एड्स लाता था जिससे उसे ओपन करते के साथ ही या उस पर क्लिक करते के साथ ही ये आपके कंप्यूटर में घुस जाता था, जिससे उसमें काफ़ी भारी रकम माँगता था Encrypt फाइलों के लिए, को ओपन करने के लिए। आठवां जो आता है वो आता है सर्वर। इस वायरस का निर्माण सर्वर क्रिमिनल द्वारा किया गया था। यह डिवाइस में उपलब्ध जेपीजीआई और डॉक्यूमेंट्स और रॉ फाइलों को Encrypt करने में सक्षम था। विज्ञापन या मेल आदि के माध्यम से यह वायरस सिस्टम में अपना घर बना लेते थे और जैसे ही आपका और जैसे ही आप इसे ओपन करते थे ये अपने उस पर एक अपना नियंत्रण बना लेता था, जिससे अपनी सारी फाइलों को यह करप्ट कर सकता था और उसके बाद वह फिरौती माँगता था। नौवा जो आता है वो आता है डॉन्क्सपेयर। पिछले साल रैमसमवेयर की काफ़ी चर्चा पिछले साल रैमसमवेयर भी काफ़ी चर्चे में रहा है। ख़ास बात यह है कि यही खास बात यही कही जाती है कि यह एंड्रॉयड डिवाइस को अपना निशाना बनाता है। म्यूजिक, फ़ोटो व अन्य फाइलों को अपनी जगह पर Encrypt कर देता है। यूजेबल के लिए 200 यूज़र डॉलर की फिरौती की मांग करता है। जो आखिरी वायरस आता है वो आता है चिमेरा वेयर। इस रैमसम ने नवंबर 2015 में लोगों को अपना शिकार बनाया था। एफिलिएटेड मार्केटिंग के बढ़ते चलन में इसने अपने ट्रिक का हथियार बनाया था। लोगों को काफ़ी परेशान किया था और इससे अपने पैसे कमाने के लालच देकर वह आपके और लोगों को आपको लोगों को पैसे कमाने के लालच देकर यह आपके डिवाइस की सारी फाइलों को Encrypt करता था, उसके बाद फिरौती की मांग करता था। तो दोस्तों ये थे आपके वायरसेस के बारे में जो मैंने आपको बताया। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।